नमस्कार दोस्तों, अपना कोना में आपका स्वागत है। आज मैं जिस प्रोडक्ट की unboxing लेकर के आई हूँ वो है Havells का oil filled radiator, जिसे oil heater भी कहते हैं, जिसमें ऑक्सीजन बर्न नहीं होता है। तो मैं इसकी unboxing करके दिखाऊंगी और डेमो के साथ दिखाऊंगी और इसकी व्हील कैसे आप लगाएंगे उसके बारे में इस वीडियो में पूरी डिटेल नॉलेज दूंगी। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। पहले इस बॉक्स को ओपन करते हैं। ये है Havells का oil filled radiator है और एक वन क्वांटिटी है, 2900 वॉट का है और इसका रेटेड वोल्टेज है 230 वॉट का, वन फेज का एसी लगता है और इसमें 50 एच जेड का वॉट है और इसकी जो mrp है वो है सोलह हज़ार तीन सौ पच्चीस रुपये। लेकिन अगर आप इसे मार्केट में परचेज करेंगे तो ये लगभग आपको टेन थाउजेंड या अलेवन थाउजेंड में या ऑनलाइन प्राइस भी इसकी ट्वेल्व थाउजेंड है और इस समय ऑफर टाइम में ये टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में आपको अवेलेबल हो जाएगा। तो चलिए मैंने इसकी unboxing कर ली है। जैसा कि स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, एक oil filled heater है। इसके साथ हमें एक यूनिट जो है, मेन यूनिट जो इसका मिला हुआ है वो है oil filled radiator है, टू व्हील्स का सेट है, टू रिंग्स हैं, चार नट्स हैं और एक मैनुअल है जिसके बारे में पूरी डिटेल नॉलेज दी गई है इस वीडियो में कि आप देखेंगे कि इसका जो रिंग लगाना है वो थोड़ा मुश्किल काम है, तो उसके लिए आपको हीटर को उल्टा पलट देना है। उसके बाद इसके व्हील को कैसे लगाना है इस वीडियो में आप आगे देखेंगे कि इसे कैसे आप लगा सकते हैं और इसका मैं पूरा डेमो भी ये देखिए। अब हम इसे लगाने का प्रोसीजर कर रहे हैं। ये देखिए ये कैसे लगेगा, इसको ऐसे लगाना है तभी इसका व्हील जो है वो सेट हो पाएगा। तो इसे आपको इसको इस मशीन को उल्टा करना होगा और उल्टा करने के बाद इसके रिंग को इसके फिन में लगाने के बाद इसके ऊपर के जो केस हैं व्हील के साथ उसे सेट करना है और उसके बाद इसे इसका जो नट बोल्ट है उसे कस देना है, तो ये फिल्ड हो जाएगा। यदि आप इसे ऑनलाइन भी परचेज करते हैं या मार्केट से भी परचेज करते हैं तो इसका व्हील जो है वो लगा हुआ नहीं आता है। इसे व्हील को आपको अपने घर पे लाके ही लगाना पड़ता है। यदि आप इसे शॉप पर ही ओपन कर लेते हैं तो शॉपकीपर हो सकता है कि इसे व्हील लगा करके दे दे। और मार्केट में भी इसकी जो बेस्ट बाई है वो लगभग अलेवन थाउजेंड है और ऑनलाइन इसे टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में परचेज किया जा सकता है। तो ये देखिए मैंने दोनों व्हील को सेट कर दिया है और ये व्हील सेट होने के बाद हम इसे वापस से इसके पुराने शेप में पलट करके रख देंगे और इसके स्विच को ऑन करेंगे, जिससे ये और इसके साथ सबसे अच्छी क्वालिटी ये होती है कि ये कमरे में चलाने के बाद आपका जो कमरा है वो रूम टेम्परेचर के हिसाब से हो जाता है और इसके साथ जो कमरे की ड्राइनेस है वो कम नहीं होती है और ऑक्सीजन का लेवल जो है वो बहुत ही अच्छा बना रहता है, जिसकी वजह से आपको ब्रीदिंग की समस्या नहीं होती है। इस प्रोडक्ट के साथ आपको टू ईयर की warranty मिल रही है और इसमें थ्री हीटिंग setting है।
और इसके मैनुअल में इसकी डिटेल नॉलेज दी गई है, जिससे आप बिजली के कंजक्शन को कम से कम कर सकते हैं। लोगों को ये बहुत ही भ्रांतियाँ हैं कि इसके चलाने की वजह से बिजली का बिल बहुत आता है, लेकिन यदि आप इसको मैनुअली ढंग से सेट करेंगे तो आपके बिजली का बिल जो है वो काफ़ी कम आएगा और रूम टेम्परेचर जो है बहुत ही बढ़िया हो जाएगा, जिसमें आपको किसी भी तरीके के स्वेटर या कोट पहनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ईजिली आप नॉर्मल टेम्परेचर में रूम के अंदर रह सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने इसे मैनुअली ऑन कर दिया है और ये स्टार्ट हो चुका है और रूम टेम्परेचर सेट है रहा। यदि आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी फ्रेंड्स तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब। मैं अपना कोना में मैं हमेशा ही यूजफुल रिव्यू के साथ आती रहती हूँ। Thank you friends.